आज की इस वीडियो में मैं आपको एक सिंपल लोगो बनाने का तरीका बताऊंगा। मैंने इस टाइम Adobe Illustrator 20 ओपन कर लिया है, ठीक है, और ये Adobe Illustrator CC में यूज़ कर रहा हूँ। Adobe Illustrator CC 2020 मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करने का तरीका बता दिया आपको, ठीक है, कंप्रेस्ड फाइल में और लाइफ टाइम के लिए वो फ्री है, ठीक है। तो इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको डाउनलोड करने का तरीका बताया था। तो आपने अगर मेरी वीडियो अभी तक नहीं देखी तो आप वो वीडियो भी देख सकते हैं इस वीडियो के बाद। उस वीडियो में मैंने इस Adobe Illustrator को डाउनलोड करने का बहुत आसान तरीका बताया हुआ है। फ़िलहाल मैं आपको एक सिंपल और फ्लैट लोगो बनाने का तरीका बता रहा हूँ। उसके लिए मैं सबसे पहले यहाँ पर रेक्टेंगुलर टूल में जा रहा हूँ लेफ़्ट साइड पे, और मैंने यहाँ पर रेक्टेंगल ले लिया और एक परफेक्ट रेक्टेंगल बनाया मैंने, और इसका इनसाइड जो कलर है वो मैं ब्लू कर रहा हूँ, ठीक है। और स्ट्रोक को यहाँ पर मैं ज़ीरो बनाऊँगा। अब इस कॉर्नर को पकड़कर मैं यहाँ पर राउंड कर लूँगा, ठीक है, और ये शेप कुछ ऐसे बन जाएगी। ये मैं आपको बताता चलूँ कि ये Adobe Illustrator CC version में पॉसिबल है और उससे जो एबव वर्जन में है उनमें पॉसिबल है, बिलो वाले वर्जन में ये चीज़ काम नहीं करेगी। तो मैं अब मूव टूल लेकर इसको 45 डिग्री के ऊपर रोटेट किया है और ये कुछ ऐसी शेप बन गई है, ठीक है। तो टेक्स्ट टूल लेकर मैं यहाँ पर कुछ टेक्स्ट टाइप करने जा रहा हूँ और मैंने इसका जो फ़ॉन्ट है वो मैंने डिफ़ॉल्ट जो सिस्टम का फ़ॉन्ट है वही मैंने यूज़ किया है, कोई थर्ड पार्टी का सॉफ्टवेयर मैं यहाँ पर यूज़ नहीं कर रहा। और वो लेटर मैं यहाँ पर टाइप करने जा रहा हूँ वी, जिसका मैं लोगो बनाना चाहता हूँ, और इसको मैं इस शेप के ऊपर एडजस्ट करूँगा मूव टूल के ज़रिए, ठीक है। और दोनों शेप को सिलेक्ट करके मैं इसको वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली अलाइन करूँगा। अब वी लेटर को सिलेक्ट करके मैं इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा करूँगा ताकि ये एक अच्छा लग जाए, ठीक है। आई थिंक ऐसे ठीक है। अब मैं इसको अगेन ऑलमोस्ट अब ठीक लग रहा है, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा साइज़ को इसके बड़ा करना चाहता हूँ। वी लेटर के साइज़ को थोड़ा सा मैं बड़ा कर रहा हूँ और I think it looks perfect.
अब इसको मैं यहाँ से सिलेक्ट करके थोड़ा सा नीचे लेकर आऊँगा, ठीक है, और ताकि ये शेप के ऊपर एक अच्छी तरह से बैठ जाए। और down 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 down, I think it's good. अब वी के ऊपर मैं राइट क्लिक करूँगा, क्रिएट आउटलाइन बनाया मैंने। दोनों शेप्स को सिलेक्ट करके यहाँ पर मैं पाथ टूल में जा रहा हूँ, पाथ फाइंडर टूल में जा रहा हूँ और यहाँ पर जो सेकंड ऑप्शन है ये मैं सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर बॉटम लेयर को एक्चुअली ये सब्ट्रैक्ट करने के लिए यूज़ की जाती है, ठीक है। तो अब देख सकते हैं यहाँ पर बॉटम लेयर जो है वो सब्ट्रैक्ट हो गई है और साइज़ को मैं थोड़ा सा एडजस्ट करूँगा कम करके। और अब मैं ग्रेडियंट टूल पे जाकर इसमें मैं ग्रेडियंट अप्लाई कर रहा हूँ। लेफ़्ट साइड पे आल्सो मैं ग्रेडियंट यहाँ पर एक अच्छा लोगो नज़र आने के लिए मैं ग्रेडियंट अप्लाई कर रहा हूँ इसके ऊपर। और यहाँ पर ओरिएंटेशन भी चेंज कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, और इसका कुछ कलर मैं चेंज कर रहा हूँ। यहाँ पर ब्लू कलर में एडजस्ट कर रहा हूँ, डार्क और लाइट ब्लू कलर का एक्चुअली मिक्सचर चाहता हूँ, ठीक है। तो उसके लिए ये मैं इसके कलर चेंज करूँगा यहाँ पर। अब ये आई थिंक अच्छा लग रहा है। अब मैं टेक्स्ट टूल में सेलेक्ट किया मैंने और यहाँ पर टेक्स्ट लिख सकते हैं आप कुछ भी जो आपकी कंपनी का नेम है, ठीक है। तो मैं एक्चुअली विक्ट्री का लोगो बना रहा हूँ, तो मैं यहाँ पर विक्ट्री टाइप करूँगा। आप अपनी कंपनी के हिसाब से यहाँ पर लोगो बना सकते हैं। तो फ़ॉन्ट स्टाइल इसका मैंने बोल्ड सेलेक्ट किया है और एडजस्ट करने से पहले इसको मैं आउटलाइन इसकी बना रहा हूँ और ताकि सेम ग्रेडियंट इसका अप्लाई हो जाए। विक्ट्री को मैं सिलेक्ट करके यहाँ से थोड़ा सा अलाइन कर लूँगा, ठीक है। और इसके बाद मैं अब तीनों शेप्स को सिलेक्ट करके सेंटर में ले आऊँगा और अब तीनों शेप्स को सिलेक्ट करके मैं वर्टिकली और हॉरिजॉन्टली अलाइन कर लूँगा।
ये एक बहुत ही अच्छा और ख़ूबसूरत फ्लैट और सिंपल सा लोगो तैयार हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप अपनी कंपनी, अपने चैनल के लिए एक फ़्लैट और अच्छा सा लोगो बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके के साथ। तो आपकी कंपनी का नाम अगर वाई से स्टार्ट है तो आप वाई लिखकर अपनी कंपनी का नाम साथ लिख सकते हैं। अभी तक आपने मेरे youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करने के लिए आप मेरी वीडियो देख लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में गिवन है और आपके सामने ये वीडियो भी शो हो रही है, आप यहाँ से भी देख सकते हैं। I hope you like my video and don't forget to subscribe my YouTube channel. Thanks for watching.